आमतोर पर राष्ट्रवादी निता आधुनिक सिक्षा प्राप्त लोग थे जो लोगतंत्र, उधारवाद या सामिवादी विचारों से प्रभावित थे लेकिन उनके देश के अधिकांश लोग अपने पुराने विचारों को ही लेकर चल रहे थे जो प्राया पुरुष प् और संस्थाओं की मदद से नए विचारों को लोगों में फैलाते हुए राष्ट्रवादी भावनाओं का विकास करना चाहती थी, दूसरी और ऐसी धारा थी जो पुरानी परंप्राओं वधर्मों के आधार पर लोगों में साजी भावना विक्सित करने का प्रयास कर रही थी, इस तरह राष्ट्रवादी आंदोलनों में सामाजिक बदलाओं और पुराने पहचानों को बनाय रखने की बाद साथ साथ चलती रही। आपको याद होगा कि भारत में गांधी जी, जवाहलाल नहरू और वल्लभाई पटेल जैसे कॉंग्रेस के नेता संभ्रांत वर्ग के होते हुए भी गरीब किसानों, मजदूरों वध जनजातियों के आंदोलनों में समलित हुए थे और उनके हितों को राष्टवादी आं राष्टवादियों के समक्ष तीसरी चुनोती यह थी कि अधिकांश देशों में लोकतांत्रिक प्रणाली विक्सित ही नहीं हुई थी, नहीं वहाँ व्यापक जनभागीदारी के आधार पर राष्टवादी आंदोलन बने, पर भारत इन मामलों में अपवाद ही रहा, क् कि 1880 से ही भारत में लोकतांत्रिक प्रणाली का आभास लोगों को होने लगा था, अंग्रेश सरकार ने भारत में मतदान तथा चुने गय प्रतिनिधियों द्वारा नगरपालिकाओं के कामकाज की परंपरा शुरू कर दी थी, 1919 और 1935 में व्यापक चुनाओं के आधार पर प्रांतिय सरकारों का गठन भी हुआ था, इनके अलावा भारत में प्रात्मिक सिक्षा अन्य देशों की तुलना में अधिक व्यापक थी, और उच्छी सिक्षा के लिए विश्विद्याले भी इस्थापित थे, इनमें आप्त करके एक सचेत मध्यम वर्ग उभर चुका था, जो देश के लगभग हर वर्ग, जाती, धर्म और प्रांत का प्रतिनिधितु करता था। प्रणाली काफी सुद्रण थी, लेकिन श्रीलंका को छोड़कर अन्य देशों में इस तरह की लोगतांत्रिक संस्थाओं और अनुभवों का आभाव था, इस कारण इन देशों में उपनिवेश के विकल्प में लोगतांत्र नहीं, बलकि ताना शाही ये सैनिक शाशन वि थे, हर तरफ किसान, मजदूर, आदिवासी, यूव, आदि उपनिवेशी वेवस्था के विरुद लड़ने लगे थे, इस बीच गांधी जी के नेत्रुत में कॉंग्रेस पार्टी, राष्टवादी आंदोलन का नेत्रुत कर रही थी, जैसे जैसे यह साफ होते गया कि भ स्वतंत्र भारत में दलितों का क्या इस्थान होगा, इसी तरह मुसल्मान भी चिंता करने लगे, तमिलनाडू जैसे राज्य के नेता भी यह सोचने लगे कि स्वतंत्र भारत में उनके लिए क्या जगा बनेगी, कॉंग्रेस पार्टी यह कहती रही कि वह पूरे भारत के लोगों का प्रतिनिधित्त करती है, और वह निस्पक्षिता के साथ सबके साथ न्याय कर सकेगी, लेकिन इसको लेकर सभी आश्वस्त नहीं थे, अंग्रेजों ने इन आशंकाओं का लाब उठाया, और यह जताने लगे कि कॉंग्रेस भारत के सभी तबकों का प्रतिनिध तो नहीं कर सकती है, और उन्होंने अलग-अलग धर्म और जाती के लोगों को आगया कर अपना दावा रखने के लिए प्रेरित किया, भारती मुसलिम लेक के नेता मुहम्मद अली जिन्ना ने मुसल्मानों के लिए अलग-अलग देश पाकिस्तान की मांग की, इसी समय जम नौसेना भी विद्रोह की कगार पर थे, सन 1946 में तो अरब सागर पर तैनात नौसेना के जवान विद्रोह कर गए और उन्हें भारी जन समर्थन मिला, इस्तिती को देखते हुए लगा कि अगर स्वतंत्रता और टली तो देश में अराजक्ता का माहल बन जाएगा और अंग अधिनस्त राजाओं को यह तै करने की स्वतंत्रता दी कि क्या वे भारत या पाकिस्तान के साथ विलय चाहते हैं या स्वतंत्र बने रहना चाहते हैं, इनमें से अधिकांश राजा भारत में विलय के लिए तयार हो गय थे, मगर कुछ बड़े राज्य जैसे जम्मू कश् अधिर हैदराबाद आधी के शास्कों ने स्वतंत्र बने रहने का प्रयास किया, लेकिन स्वतंत्र भारत का लोकतांत्रिक समिधान कैसे बना और सारोभॉमिक व्यस्क मताधिकार के आधार पर किस प्रकार संसत का चुना हुआ, यह कहानी आपने राजनीती शास्त्र के यह देश हॉलेंड यानि नीदरलेंड का उपनिवेश बना है, यहां हम इंडोनेशिया के स्वतंत्रता की कहानी पढ़ेंगे, दृते विश्व के युद्ध के दोरान जर्मनी ने हॉलेंड को हरा कर अपने सामराज में मिला लिया था, और इंडोनेशिया पर जर्मनी के सह जापान का कबजा हो गया था, जापान ने इंडोनेशिया की स्वतंत्रता की बात तो की, मगर वास्तों में इंडोनेशिया को अपना उपनिवेश बनाना चाहा, जापान की सेना ने बरबरता से इंडोनेशिया के जंगलों को काटने, खनिच संपदा पर कबजा करने, और व्यापारिक फसलों को जापान भेजने का काम प्रारंब कर दिया और स्थानिय लोगों से जबर्दस्तिक काम करवाने लगा लेकिन उन्होंने कुछ हॉलेंड विरोधी इंडोनेशियाई राश्टवादियों को खुल कर राजन्यतिक काम करने दिया इनमें सुकर्णों भी सम्मलित थे जिन्हें डच सरकार ने 10 साल से जेल में बंद रखा था जापानी सरकार ने डच भाषा की जगा स्थानी भाषा की उप्योग को प्रोचसाहन दिया लेकिन कई राश्टवादियों ने जापान का विरोध भी किया और कहा की जापान हॉलेंड से भी बुरा व्यभार कर रहा है कुल मिलाकर 1949 से 1945 के बीच इंडोनेशिया में राजनेतिक अस्थिर्ता के चलते राश्टवादिक गतिविधियां तेज हो गई